नमो नारायण। गौ माता, वंदे मातरम। मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, जीवन का सबसे बड़ा अपराध है किसी की आंख में आंसू आपकी वजह से होना, और जीवन में सब सबसे बड़ी उपलब्धि है किसी के आंख में आंसू आपके लिए होना। बात को समझिएगा साथियों। ओम नमो नारायण। और एक बड़ी गजब की बात है साथियों, मन कपड़ा नहीं है फिर भी मैला हो जाता है, ध्यान दीजिएगा इससे। ओम नमो नारायण। या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मी रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमः। संपूर्ण राष्ट्र को पंच दिवसीय दीपावली महोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं। और पंच दिवसीय दीपावली महोत्सव का पहला दिन यानी धनत्रयोदशी, तो पुनः हृदय से संपूर्ण राष्ट्र को धनत्रयोदशी की हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये पंच दिवसीय पर्व है। दीपावली का पंच दिवसीय पर्व में सबसे पहला दिन जो होता है वो धनत्रयोदशी का होता है। और धनत्रयोदशी का त्योहार कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी यानी 29 अक्टूबर 2024 को मनाया जाएगा। उस दिन मंगलवार है और त्रयोदशी है और मंगल प्रदोष भी है। त्रयोदशी, मंगल प्रदोष, त्रिपुष्कर योग, इंद्र योग, उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र, तो अति शुभ योग बन रहा है धनत्रयोदशी के दिन यानी 29 अक्टूबर 2024 के दिन। बृहस्पति देव वृषभ राशि में वक्री अवस्था में और बृहस्पति देव की शुभ दृष्टि शुक्रदेव और बुधदेव पर भी है। शुक्रदेव और बुधदेव वृश्चिक राशि में लक्ष्मी नारायण योग में संचरण कर रहे हैं। पांच राशियां होगी मालामाल। अद्भुत है पांच राशियों के लिए यह योग लक्ष्मी नारायण योग। शनिदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में वक्री अवस्था में संचरण कर रहे हैं। मैं धनत्रयोदशी की चर्चा करूंगा। धनत्रयोदशी संसार में सबसे उत्तम धन आरोग्य को माना हमने। स्वास्थ्य ही सबसे उत्तम धन, पहले दे निरोगी काया, क्योंकि सुख और समृद्धि का भोग व्यक्ति तभी कर सकता है जब उसका शरीर स्वस्थ हो। आज भगवान धन्वंतरी का दिन है। समुद्र मंथन में जो 14 रत्न निकले थे, इस दिन भगवान धन्वंतरी हाथ में अमृत से भरा हुआ कलश लेकर प्रकट हुए थे। इसलिए धनत्रयोदशी के दिन भगवान धन्वंतरी की पूजा भी की जाती। मां लक्ष्मी, गणेश जी, कुबेर जी, धन्वंतरी जी और शनिदेव जी, इनकी पूजा करने से जीवन खुशियों से भरा रहेगा। मित्रों साथी कहेंगे शनिदेव क्यों? क्योंकि वो कर्म फल दाता है। कर्मों में शुद्धिकरण तभी रहेगा जब आप शनिदेव की शरणागत रहेंगे। और यही एक कारण है कि जब वो कलश लेके प्रकट हुए थे तो आज के दिन कोई न कोई चांदी की वस्तु, गिलास, लोटा, कलश जरूर खरीदते हैं लोग धनत्रयोदशी के दिन, क्योंकि चांदी का जो प्रतिनिधित्व वो चंद्रदेव करते हैं और चंद्रदेव मन के कारक है, शीतलता के कारक है, और चांदी, चांदी सभी धातुओं में सबसे ज्यादा ठंडी और शीतल मानी गई। इसलिए आज के दिन चांदी का छोटा सा कलश, चांदी की कोई न कोई वस्तु घर में जरूर लाना चाहिए। शास्त्र कहते हैं कि आज के दिन यानी धनत्रयोदशी के दिन यानी 29 अक्टूबर 2024 के दिन दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट पर एक चांदी का कलश ले लीजिए, या चांदी का कलश घर में नहीं हो तो मिट्टी का कलश ले लीजिए, उसमें जल भर दीजिए और घर में उस जगह पर खड़े हो जाइए जहां सूर्य का पूर्ण प्रकाश आपको मिलता हो। चंद्रदेव सूर्यदेव से प्रकाश लेते हैं, सूर्यदेव से प्रकाश लेकर धरती पर प्रतिबिंबित करते हैं, यानी चंद्रदेव को सूर्यदेव से ऊर्जा प्राप्त होती है। आप उस दिन ऐसी जगह पर खड़े रहिए कि सूर्य का प्रकाश आपके उस कलश पे पूरा पड़े। अपना मुंह या तो पूर्व की ओर रखिए या उत्तर की ओर रखिए। ओम घृणी सूर्याय आदित्याय नमः या ओम ह्राम ह्रीम ह्राम सूर्याय नमः, इस मंत्र का जाप करें। तत्पश्चात ये जल को कलश पूजा स्थान में रखें, सुधासन पर बैठकर सात पाठ आदित्य हृदय सूर्य का करें। परिवार के सभी सदस्य इस जल को ग्रहण करें, आप ऊर्जावान रहेंगे। सूर्यदेव चंद्रदेव की कृपा से आप निरोग रहेंगे। ये अद्भुत है। शाम छह बजकर पैंतीस मिनट से लेकर रात्रि आठ बजकर पंद्रह मिनट के बीच में अद्भुत पूजा का विधान है। और अद्भुत दीपदान बताऊंगा, आप मेरे साथ थोड़ी देर रहिएगा, अद्भुत अद्भुत दीपदान बताऊंगा मैं आपको। शाम छह पैंतीस पर से लेकर आठ बजकर पंद्रह मिनट के बीच में अपने दरवाजा, जो आपका घर का मूल, मूल, मूल दरवाजा है, मुख्य दरवाजा है, उस पर चौमुखा सरसों का तेल का दीपक जलाइए। हाथ में ग्यारह दाना पीली सरसों, ग्यारह दाना काली मिर्च ले लीजिए और सत्ताईस बार त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वा रुक्मी बंदनाथ मृत्युमक्षय मामृतात् इस मंत्र का जाप करें। और ये पीली सरसों और ये काली मिर्च दीपक में अर्पित कर लीजिएगा। आरोग्य प्राप्त होगा, घर की बीमारी से मुक्ति मिलेगी और घर परिवार के संपूर्ण सदस्यों का स्वास्थ्य अनुकूल रहेगा। ये मूल है, इसको कर लीजिएगा। मित्रों साथियों, एक बात और कहना चाहता हूं, आप चाहते हैं कि आपके परिवार में सुख शांति हो, बरकत हो, बचत हो, परिवार के लोग सभी मिलजुल कर रहो, तो धनत्रयोदशी अपने घर में शाम शाम चार बजकर बीस मिनट से लेकर पांच बजकर बीस मिनट के बीच में घर में तुलसी का पौधा जरूर लगाए, जमीन से दो फीट या ढाई फीट ऊपर। तुलसी मैया का श्रद्धापूर्वक पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित करें। जिस गमले में तुलसी लगाएंगे उस गमले का पूजन करें, उस पर मौली बांधे, उस पर स्वस्तिक बनाएं। और हर रोज हर रोज सुबह और शाम, सुबह में जल और घी का दीपक और शाम को दीपक जरूर प्रज्वलित करें। घर में सुख शांति रहेगी, बरकत होगी और बचत होगी और जीवन की संपूर्ण परेशानियों का निवारण होगा। यानी आज शाम चार बजकर बीस मिनट लेकर शाम पांच बजकर बीस मिनट में घर में तुलसी लगाना उत्तम रहेगा धनत्रयोदशी के दिन। धनत्रयोदशी नहीं, उनतीस अक्टूबर 2024 मंगलवार के दिन प्रदोष काल शाम पांच बजकर अड़तीस मिनट से लेकर शाम आठ बजकर दस मिनट तक रहेंगे और वृषभ लगन शाम छह बजकर इकतीस मिनट से लेकर रात्रि आठ बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। धनत्रयोदशी प्रदोष काल में या स्थिर लगन में उत्तर दिशा में भगवान कुबेर की मूर्ति को स्थापित करें। धन्वंतरी, गणेश जी, महालक्ष्मी जी और शनिदेव जी का यंत्र स्थापित करें। यदि आपको मूर्ति नहीं मिलती तो चित्र लगा दे और मूर्ति लगानी होगी तो अंगुष्ठ प्रमाण लगानी होगी, इस बात का ध्यान रखें। शनिदेव इस समय मूल त्रिकोण राशि में संचरण कर रहे हैं, अपनी कुंभ राशि में, और धनत्रयोदशी और दीपावली के दिन शनिदेव के यंत्र का पूजन करना राष्ट्र और चराचर जगत के लिए बड़ा उत्तम रहेगा। लेकिन जब भी हम पूजन करें, पूजन से पहले पवित्र करना बहुत जरूरी है, पवित्र करना बहुत जरूरी है। तो जिस स्थान पर आपको पूजा करनी है उसमें जल में थोड़ा सा गोमूत्र डालिए और वहां थोड़ा सा सेंधा नमक डालिए और वहां पर पोछा लगा। तत्पश्चात चौकी पर स्वच्छ लाल या पीला वस्त्र बिछाकर सर्वप्रथम गणेश जी को स्थापित करें, तत्पश्चात कुबेर जी, महालक्ष्मी जी, धन्वंतरी जी और शनिदेव जी का यंत्र। अब आप उस स्थान को पवित्र करने के बाद अपने हाथ में थोड़ा सा जल ले लीजिए, बायां हाथ में थोड़ा जल ले लीजिए। बायां हाथ में जल लेकर सीधे हाथ से अपने कानों पर, अपनी आंखों पर, अपने हाथों पर जल को स्पर्श छिड़क छिड़क दीजिए। और जब आप ये जल छिड़के उस समय इस मंत्र का उच्चारण करना बड़ा उत्तम रहेगा। ओम अपवित्र पवित्रो वा सर्वास्त्वा गतो अपि या परिरे पुंडरीकाक्षा स बाह्य अभ्यंतर शुचि। इस मंत्र का जाप करें। जाप के पश्चात किसी पवित्र थाली में ग्यारह शुद्ध देसी घी के दीपक प्रज्वलित करें।
जब आप दीपक प्रज्वलित करें तब इस मंत्र का जाप करें। शुभम करोति कल्याणम आरोग्य धन संपदा शत्रु बुद्धि विनाशाय दीप ज्योति नमस्ते। इस मंत्र का जाप करें श्रद्धापूर्वक, श्रद्धापूर्वक। अब आप पूजन करिए, धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित करिए। एक दीपक मां लक्ष्मी जी के आगे रख दीजिए, दूसरा दीपक गणेश जी के आगे रख दीजिए, तीसरा दीपक कुबेर भगवान के आगे रख दीजिए, चौथा दीपक शनिदेव के सामने रख दीजिए, पांचवा दीपक जहां आप जल रखते हैं जिसे परिंडा बोलते हैं वहां रख दीजिए, छठा दीपक तुलसी मैया के आगे रख दीजिए, सातवां दीपक कुल देवता के नाम पर रख दीजिए, आठवां दीपक पितृ देवता के नाम पर और नौवां दीपक अपनी आराध्य के लिए पूजा स्थान में रख। बचे शेष दो दीपक, ये दोनों दीपक घर के मुख्य दरवाजे पर गेहूं की ढेरी बनाकर इन दोनों दीपक को घर के मुख्य दरवाजे पर रख दीजिए। चाहे फिर ऑफिस हो चाहे कारखाना, जहां आप पूजा करें मुख्य दरवाजे पर आप रख दीजिए। दीपक को कभी भूमि पे नहीं रखते, जब भी दीपक रखेंगे उनके नीचे गेहूं या अक्षत जरूर रखना चाहिए। मित्रों साथियों, दीपक आपने रख दिया। अब जो आपका पूजा स्थान है ना, उसके दोनों तरफ कुमकुम से ओम शुभ लाभ या श्री गणेशाय नमः जरूर लिखे। लिखने का कार्य घर का मुखिया या घर की मुख्य गृहिणी करें तो बहुत उत्तम रहेगा। अब अपने बही खाता, अकाउंट की डायरी, और जमाना बहुत आगे चल गया तो अब आजकल कंप्यूटर हो गया है और कंप्यूटर आजकल मोबाइल में, हाथ में मोबाइल या गैजेट है, पेन डायरी, इन सब पर केसर से स्वस्तिक बनाए और इन पर मोली बांधकर तिलक करके अपने सामने रख दीजिए। श्रद्धापूर्वक दीपक आपने रख दिया, अपने अपनी ये पूजा जो भी आपके गजट हैं या बही खाता वो सब आपने रख दिया। अब आप एक सुंदर कपड़े की थैली ले लीजिए। उस थैली में सर्वप्रथम नौ हल्दी की गांठ और उसमें नौ बार थोड़ा थोड़ा करके धनिया डाल दी, नौ कमल गटे, एक कमल गटे की माला, नौ टुकड़े देसी कपूर यानी भीमसेनी कपूर के, नौ कौड़ी, नौ तांबे के छेद वाले सिक्के, नौ चुटकी अखंडित अक्षत, चावल खंडित नहीं होना चाहिए, चांदी के पांच या नौ सिक्के, नौ रेसे कपूर, नौ गांठ वाली हरी दुर्वा, नौ छोटा श्री यंत्र या अष्टलक्ष्मी यंत्र या व्यापार वृंत यंत्र और कमल का यंत्र, और श्रद्धानुसार दक्षिणा उस पोटली में डाल दीजिए और थैली में गांठ लगाकर अपने पूजा स्थान में रख दीजिए। श्रद्धापूर्वक आह्वान करिए, आह्वामी देव त्वामी हायाई कृपा करू, कोश हृदय नित्यम तव प्रक्षे सुरेश्वर। इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करें। ग्यारह बार जाप करके पुनः श्रद्धापूर्वक शुद्ध देसी घी का दीपक जलाई, चंदन की धूप जलाई, पुनः एक बार पंचोपचार पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित करें। कुबेर देवता को दूध से बनी हुई श्वेत मिठाई अर्पित करें। धन्वंतरी जी को पीले रंग की मिठाई का भोग लगाए। तत्पश्चात श्रद्धापूर्वक ओम नमो भगवते मां सुदर्शनाय वासुदेवाय धन्वंतराय अमृत कलश हस्ताय सर्व भय विनाशाय सर्व रोग निवारणाय त्रिलोकपथाय त्रिलोकनाथाय श्री महाविष्णु स्वरूपम श्री धन्वंतरी स्वरूपम श्री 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 औषधि चक्र नारायण नमम ओम धम धन्वंतरे नमः। इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करें। धन्वंतरी जी का ग्यारह बार, सत्ताईस बार, एक सौ आठ बार जो आपकी श्रद्धा जाप करने के बाद फिर एक माला ओम श्रीम ह्रीम क्लीम महालक्ष्मी नमः इस मंत्र की जाप करें। ओम ह्रीम श्रीम नमः या ओम श्रीम ह्रीम क्लीम श्री नमः, जो मंत्र आपको अच्छा लगता है मां लक्ष्मी की इस मंत्र की जाप करें एक माला। पुनः एक माला ओम गंग गणपते नमः और एक माला ओम ह्रीम कुबेराय नमः इस मंत्र की जाप करें और अंत में ओम ह्रीम सूर्यपुत्राय क्लीं कृष्णाय नमः इस मंत्र की जाप करें। पूजा के बाद लगातार पांच दिन इस पोटली का पूजन आपके घर में हर रोज होना चाहिए श्रद्धापूर्वक। और हर रोज जो मंत्र मैं बताया हूं इन मंत्रों की श्रद्धा अनुसार माला जाप करेगा। पांच दिन बाद यानी भैया दूज के बाद इस पोटली को अपनी तिजोरी में रख दीजिए और हर रोज तिजोरी को पोटली को खोलकर अपने हाथों से उन सबको सामग्री को स्पर्श करें। धूप और दीप हर रोज दिखाइएगा। मां लक्ष्मी की कृपा बरसेगी, कुबेर की कृपा से धन धान्य में वृद्धि होगी, धन्वंतरी जी की कृपा पे आपके घर में आरोग्यता रहेगी, गणेश भगवान आपके विघ्न हरेंगे और शनिदेव की कृपा से कर्मों में शुद्धिकरण रहेगा और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा। नमो नारायण। मित्रों साथियों, ये अद्भुत है जो मैंने आपके सामने रखा है, लेकिन हमारी सनातन परंपरा रही है कि धनत्रयोदशी के दिन हम कुछ न कुछ खरीदते जरूर। तो क्या खरीदे, कब खरीदे, किस समय खरीदे कि धनत्रयोदशी दिन जो हम खरीद रहे हैं उससे मां लक्ष्मी प्रसन्न हो, कुबेर भगवान प्रसन्न हो, शनिदेव भगवान प्रसन्न हो, गणेश भगवान प्रसन्न हो, धन्वंतरी भगवान प्रसन्न हो और हमारे व्यापार में वृद्धि हो। क्योंकि धनत्रयोदशी के दिन कुछ न कुछ कुछ न कुछ खरीदने से मां लक्ष्मी की कृपा बसती, हमारे घर में मां लक्ष्मी का प्रवेश होता है। और उस दिन जो खरीदने का सबसे उत्तम और शुभ मुहूर्त है वो सुबह ग्यारह बजकर इकतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पांच मिनट, ये सबसे उत्तम मुहूर्त है। उसके बाद सुबह ग्यारह बजकर बयालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक यह भी खरीदने का मुहूर्त है। दोपहर दो बजकर इक्यावन मिनट से लेकर शाम चार बजकर पंद्रह मिनट तक भी खरीदने के लिए उत्तम और शुभ मुहूर्त माना है। लेकिन खरीदारी का जो सबसे सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त है वो है सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर अट्ठाईस मिनट तक, क्योंकि धनतेरस को विशेष दिवाली खरीदारी के लिए हम मानते हैं। तो ये जो मुहूर्त मैंने बताया सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर अट्ठाईस मिनट, ये सबसे ज्यादा उत्तम मुहूर्त है खरीदने के लिए।
इस समय आप खरीदेंगे तो आपको या बेचेंगे तो शुभ माना गया है। अब पूरे दिन बारह के बारह राशि के लोग कब क्या और क्या खरीदे यह मैं बताऊंगा। तो दोपहर ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर अट्ठाईस मिनट तक खरीद सकते हैं। बर्तन, चांदी, आभूषण, चांदी की मूर्ति या दीपावली में पूजा में काम आने वाली सामग्री। यदि आप उनतीस अक्टूबर 2024 को खरीदारी से चूक जाते हैं तो 30 अक्टूबर 2024 को सुबह सात बजकर पचपन मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर अट्ठारह मिनट यह भी खरीदारी के लिए उत्तम मुहूर्त है। और सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पांच मिनट खरीदारी के लिए उत्तम रहेगा। कब? 30 अक्टूबर 2024 को। भारतीय सनातन संस्कृति का संदेश है, दबाव नहीं है। सदा दिवाली संत कर और तीसों दिन दिवाली। जब आपको मौका मिले, मन चंगा तो काठो देंगे। लेकिन यह सनातन परंपरा थी, मैंने आपके सामने रखी है। जिनका हृदय निर्मल होता है, जो सत्य की डगर पर चलते हैं और राष्ट्र की सेवा करते हैं, वो सदा खुश रहते हैं साथी, और कभी भी कुछ भी खरीद सकते हैं। लेकिन सनातन यही कहता जो मैंने आपके सामने रखा। अब मैं आपको बारह के बारह राशियों के लिए कब और क्या खरीदे यह बताना चाहता हूं। मेष राशि वालों के लिए सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पांच मिनट के बीच में धनत्रयोदशी के दिन पीतल, तांबे की मूर्ति और दीपावली पूजन के लिए खील बतासे खरीदना बड़ा शुभ रहेगा। मेष राशि वालों, कोई भूखंड खरीदना चाहते हो, कोई कृषि भूमि खरीदना चाहते हो, कोई वाहन खरीदना चाहते हो, तो धनत्रयोदशी के दिन सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पांच मिनट का समय आपके लिए उत्तम रहेगा, ना मना रहे। बात वृषभ राशि की करते हैं। वृषभ राशि वालों के लिए धनत्रयोदशी के दिन यानी उनतीस अक्टूबर 2024 के दिन चांदी की मूर्ति, चांदी के आभूषण, इलेक्ट्रॉनिक सामान, सौंदर्य सामग्री, आधुनिक साज समाज सजा से युक्त भवन या चांदी के सिक्के खरीदना बड़ा शुभ रहेगा। इस दिन आप अपना घर खरीद सकते हैं, अपना प्लॉट खरीद सकते हैं। इस दिन आप अपने लिए कोई प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। कब खरीद सकते हैं? तो सुबह ग्यारह बजकर बयालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट के बीच में बहुत उत्तम रहेगा। वृषभ राशि वालों, बुधदेव शुक्रदेव के साथ वृश्चिक राशि में लक्ष्मी नारायण योग में संचरण कर रहे हैं और वृषभ राशि वालों के लिए सप्तम भाव में लक्ष्मी नारायण योग का संचरण हो रहा है। आपके लिए यह धनतेरस उत्तम लाभ और सफलता का संकेत दे रही है। लक्ष्मी नारायण योग में कामकाज, कारोबार, नौकरी अवश्य सफलता मिलेगी। जीवन साथी के संबंधों में मधुरता आएगी, नए कारोबारी संबंध बनेंगे, अनावश्यक तनाव से छुटकारा मिलेगा और कारोबार और नौकरी को लेकर शुभ समाचार की प्राप्ति भी है। तो ये धनत्रयोदशी अद्भुत है आपके लिए लक्ष्मी नारायण योग में। और मैं बात करूंगा मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए धनत्रयोदशी के दिन यानी उनतीस अक्टूबर 2024 के दिन दोपहर दो बजकर इक्यावन मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर तीस मिनट के बीच में गणेश लक्ष्मी जी मिट्टी के घर में बंधनवार, आर्टिफिशियल फूलों की लड़ी और इसके साथ साथ स्वर्ण आभूषण, ताम्रपत्र, श्री यंत्र, व्यापार वृद्धि यंत्र, अष्टलक्ष्मी यंत्र और इसके साथ साथ यदि आप कोई कृषि भूमि खरीदना चाहते हैं आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। मिथुन राशि वालों, छठे भाव में लक्ष्मी नारायण योग आपके लिए बन रहे हैं धनत्रयोदशी के पावन पर्व के दिन। नौकरी, व्यवसाय, कामकाज संबंधी परेशान से मुक्ति मिलेगी, सामाजिक मसले हल होंगे, मल्टी कंपनी, मल्टीनेशनल कंपनी और सरकारी संस्थाओं के साथ लाभदायक कोलैबोरेशन की प्रबल संभावना, सोच सकारात्मक रहेगी, निर्णय क्षमता मजबूत होगी और यही एक कारण है कि खुशियों की बहार आपके आसपास रहेगी। धनत्रयोदशी के दिन न मना रहे। अब मैं बात कर्क राशि की करूंगा। कर्क राशि वालों के लिए धनत्रयोदशी के दिन यानी 29 अक्टूबर 2024 में चांदी की वस्तुएं, इस देवता के लिए छत्र और मुकुट, भगवान के श्रृंगार के कपड़े खरीदना उत्तम रहेगा। इस बार चांदी या चांदी से निर्मित वस्तुओं की खरीदारी कर्क राशि वालों के लिए उत्तम मानी गई। आप अपने के घर के लिए इस दिन दक्षिणावर्ती शंख खरीद सकते हैं, मोती खरीद सकते हैं, इस पट्टी का श्रीयंत्र खरीद सकते हैं, एक्वेरियम ला घर ले आ सकते हैं। आपके लिए समय क्या है तो दोपहर दो बजकर इक्यावन मिनट से लेकर दोपहर साढ़े तीन बजे तक का समय बड़ा उत्तम माना गया है कर्क राशि। और कर्क राशि वालों, आपके लिए जो लक्ष्मी नारायण योग है ना, वो पंचम भाव में बन रहा है। कर्ज से मुक्ति, नई कारोबारी संबंध, नौकरी में प्रमोशन, मनोनुकूल परिवर्तन, नई जिम्मेवारी के साथ इंक्रीमेंट की प्रबल संभावना नजर और निजी संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी। निजी संबंधों में चल रहे विघ्न और परेशान से मुक्ति मिलेगी। कामकाज, कारोबार, नौकरी में अकस्मात शुभ समाचार के साथ साथ धन की प्राप्ति होगी। तो अद्भुत समय है आपके लिए। ये जो मैंने बताया था ना कि धनत्रयोदशी पर पांच राशियों पर बरसेगा धन, ये उनमें से तीसरी राशि थी। बात करूंगा अब सिंह राशि के लिए। सिंह राशि वालों के लिए 29 अक्टूबर 2024 यानी धनत्रयोदशी के दिन पीतल और तांबे की वस्तुएं, सोने की पानी की हुई वस्तुएं, मूर्तियां, खील बतासे खरीदना उत्तम रहेगा। ताम्रयुक्त श्रीयंत्र अवश्य खरीदना चाहिए। इस दिन आप अपने लिए भूमि खरीद सकते हैं, भवन खरीद सकते हैं और वाहन भी खरीद सकते हैं। आपके लिए खरीदने का जो उत्तम समय वो, वो है सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से लेकर बारह बजकर पांच मिनट। अब मैं बात करूंगा कन्या राशि। कन्या राशि वालों, 29 अक्टूबर 2024 धनत्रयोदशी का दिन दोपहर दो बजकर इक्यावन मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर तीस मिनट के बीच में घर में लटकाने वाली बंधनवार खरीदना उत्तम रहेगा। आप वाहन खरीद सकते हैं, आप चांदी की वस्तुएं खरीद सकते हैं, आप भगवान गणेश जी और लक्ष्मी जी की मूर्ति खरीद सकते हैं और अपने लिए घर भी खरीद सकते हैं। बहुत उत्तम दिन है आपके लिए। नमन बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए धनत्रयोदशी के दिन यानी 29 अक्टूबर 2024 चांदी की वस्तुएं खरीदना, चांदी का गिलास खरीद दिया, चांदी का लोटा खरीद दिया, चांदी का कोई छतर खरीद दिया, भगवान का चांदी का मुकुट का मुकुट, चांदी की बांसुरी खरीद ली। घर में लटकाने वाली वस्तुएं खरीदना उत्तम रहेगा। जब बंधन बार है, कॉस्मेटिक का सामान, घर में साज सजा का सामान, चांदी से बनी पूजन सामग्री और भवन के साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक आइटम में भी आप निवेश कर सकते हैं। आपके लिए जो खरीदने का उत्तम समय है वो सुबह ग्यारह बजकर बयालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट का समय बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए धनत्रयोदशी के दिन उनतीस अक्टूबर 2024 के दिन सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पांच मिनट के बीच में मिट्टी के गणेश जी और लक्ष्मी जी खरीदना बड़ा शुभ रहेगा। तांबे की बनी वस्तुएं खरीदना शुभ रहेगा। भूमि, भवन, कृषि भूमि, फार्म हाउस, इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण में पूंजी निवेश करना बड़ा शुभ रहेगा वृश्चिक राशि वालों धनत्रयोदशी के दिन। समय मैंने बता दिया, सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर पांच मिनट। और ये वो चौथी राशि है वृश्चिक राशि जिनके लिए धनत्रयोदशी के दिन अद्भुत लक्ष्मी नारायण योग बन रहा है और ये लगन भाव में बन रहा है। आत्मबल मजबूत होगा, मनोभिलाषाओं की पूर्ति होगी, मनोबल मजबूत, जीवन साथी रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी, डेली इनकम में बढ़ोतरी होगी, अकस्मात और अप्रत्याशित धन लाभ की प्राप्ति का योग और व्यर्थ के तनाव से मुक्ति मिलेगी। कारोबार में नए अवसर और नवीन योजनाओं पर काम करने का सुअवसर मिलेगा। नमन है। और बात करते हैं धनुराशि। धनुराशि वालों के लिए धनत्रयोदशी के दिन यानी उनतीस अक्टूबर 2024 के दिन सुबह ग्यारह बजकर बयालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट के बीच में चांदी की वस्तुएं खरीदना शुभ रहेगा। छतर और मुकुट खरीदना शुभ रहेगा। भगवान के श्रृंगार के कपड़े खरीदना शुभ रहेगा। लकड़ी का फर्नीचर, पुखराज, मछली घर, श्रीयंत्र और खील और पता से पूजा के लिए खरीदना बड़ा शुभ रहेगा दीपावली के लिए। खरीदने का समय पुनः सुन लीजिए, सुबह ग्यारह बजकर बयालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट ये मुहूर्त धनुराशि वालों के लिए है। नमन बात करते हैं मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए धनत्रयोदशी के दिन सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पांच मिनट के बीच में चांदी की वस्तुएं खरीदना बड़ा उत्तम रहेगा। चांदी का सिक्का कर दिया, चांदी की मूर्ति कर दी, चांदी के गणेश जी और लक्ष्मी जी खरीद दिए। घर में बंधन बार जरूर खरीदी। कल कारखानों के लिए मशीन में निवेश, पैसा निवेश करना इस दिन शुभ रहेगा। लोहे से बनी पुरानी एंटीक खरीदना भी मकर राशि वालों के लिए शुभ रहेगा। और आपके लिए पुनः याद दिला रहा हूं, जो खरीदने का जो समय है सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पांच मिनट रहेगा। और बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए मिट्टी के बने हुए गणेश जी और लक्ष्मी खरीद, लक्ष्मी जी की मूर्ति खरीदना शुभ रहेगा। घर में बंधनवार, आर्टिफिशियल फूलों की लड़ी, पुरानी इमारतों में पूंजी निवेश करना अच्छा रहे। हैंडीक्राफ्ट, आवासीय भूखंड खरीदना भी इस दिन बड़ा शुभ रहेगा। जो खरीदने का समय है वो दोपहर दो बजकर इक्यावन मिनट से लेकर दोपहर साढ़े तीन बजने का समय बड़ा शुभ रहेगा कुंभ राशि वालों के लिए। नमन। और बात करते हैं अब मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए धनत्रयोदशी यानी उनतीस अक्टूबर 2024 के दिन पीतल और तांबे की बनी हुई वस्तुएं, मूर्ति खरीद लिया, भगवान के लिए कोई आसन खरीद लिया, ऐसी वस्तु जिसमें सोने का पानी चढ़ा हुआ है, मूर्तियां ले ली, खील बतासे ले लिए, स्वर्ण निर्मित सुमेरु पृष्ठीय या श्रीयंत्र भी खरीद सकते, या चांदी का श्रीयंत्र भी, या स्फटिक का श्रीयंत्र भी खरीद सकते हैं आप, या तांबे का श्रीयंत्र भी आप खरीद सकते हैं, कृषि भूमि खरीद सकते हैं, लकड़ी का फर्नीचर खरीद सकते हैं, वाहन खरीद सकते हैं। और आपके लिए खरीदने का जो समय है वो सुबह ग्यारह बजकर बयालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट के बीच में रहेगा। नमो नारायण। मीन राशि वालों, धनत्रयोदशी पर आप पांचवी राशि है भाग्यशाली, क्योंकि आपके लिए भी भाग्य स्थान में लक्ष्मी नारायण योग बन रहा है। मनोबल मजबूत होगा। धनत्रयोदशी का दिन खुशियों की बाहर लेकर आ रहा है और मानव अभिलाषाओं की पूर्ति होगी। युवा और विद्यार्थियों के लिए बड़ा शुभ समय है। नौकरी, कारोबार, कामकाज, शुभ अवसरों की प्राप्ति होगी, मान सम्मान में वृद्धि होगी, धन की प्राप्ति होगी, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, धार्मिक यात्राओं का योग, लंबी यात्राओं पर भी आप जा सकते हैं। बहुत सुंदर योग बन रहा है लक्ष्मी नारायण योग। नमः। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, पुनः मेरा निवेदन, उनतीस अक्टूबर 2024 धनत्रयोदशी का पावन पर्व, बारह के बारह राशियों के लिए कब, क्या और कैसे खरीदे, ये जो मैं जो कुछ भी जानकारी दी है वो मेरे अनुभव के आंकलन पर है। न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है और आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, आकलन मेरा था और मेरे से कोई भूल हो गई, दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूं। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि Daati Maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहें, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है Daatimaharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें Daatimaharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम, क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उसे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि Daatimaharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।